दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको तितली से जुड़े कुछ अमेजिंग फैक्ट बताने वाले हैं जिसके बारे में शायद ही आपको पता होगा। चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या आप जानते हैं कि वास्तव में तितली एक प्रकार का कीट है, लेकिन प्रकृति ने इसे इतना सुंदर बनाया है कि यह सभी को अपनी ओर आकर्षित कर लेती है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि तितली का जीवन काल बहुत कम होता है? आपको बता दें कि लंबे समय तक जीवित रहने वाले वयस्क तितली 9 महीने 1 वर्ष तक जीवित रहती है, लेकिन अधिकांश प्रजाति का औसत जीवन काल केवल 2 से 4 हफ्ता होता है। इसके अलावा मादा तितली नर की तुलना में अधिक समय तक जीवित रहती है। मजे की बात यह है कि मधुमक्खियों की तरह तितली भी फूलों से पराग चूसती है और जीवित रहती है। आप घर के बने पराग और पुराने फलों का उपयोग करके तितलियों को आकर्षित कर सकते हैं। आपको बता दें, तितली अपने पैर से किसी भी चीज का स्वाद ले सकती है। उसके पैर में स्वाद सेंसर होता है। तितलियों का मुख्य रूप से फूलों में पराग चूसने का काम करता है। मजे की बात तो यह है कि तितली के पास एक लंबी नालिका सदृश जीभ होती है जिसके माध्यम से वो अपना भोजन अवशोषित करते हैं। दोस्तों क्या आप जानते हैं कि तितली का कंकाल उसके शरीर के अंदर नहीं होता है बल्कि बाहर की तरफ होता है और इसे एक्सोस्केलेटन कहा जाता है। यह हड्डी से बनी त्वचा की तरह होता है। उसके शरीर में जल तत्व का रक्षा करता है। आपको जानकर हैरानी हुई कि कई वयस्क तितली अपने भोजन को पूरी तरह से पचा लेती है और अपने शरीर से कोई भी अपशिष्ट बाहर नहीं निकालती है। आपको बता दें, मादा तितली नर तितली के तुलना में आकार में बड़ी होती है। आप जानकर हैरान हो जाएंगे कि तितलियां हमेशा पत्तियों पर अंडे देती है। यह अपने पैर से पता लगाती है कि यह पत्ता अंडा देने के लिए उपयुक्त है या नहीं। मजे की बात तो यह है कि तितलियां हमेशा पत्ते के नीचे ही अंडे देते हैं, इसलिए उसके अंडे आमतौर पर दिखाई नहीं देते हैं। इसके अंडे की संख्या लगभग 400 होती है और ये अंडे समूह में होते हैं। क्या आप जानते हैं कि तितली अपने पैर पर लगे एंटीना से किसी भी वस्तु का गंध पता लगा सकती है? क्या आप जानते हैं कि पृथ्वी में तितलियों की 24,000 प्रजातियां पाई जाती है। अंटार्कटिका को छोड़कर हर महाद्वीप में तितलियां पाई जाती है। आपको जानकर हैरानी हुई कि भारत में तितलियां की 1500 से अधिक प्रजातियां पाई जाती है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि तितलियों को सटीकता का महारत हासिल है। वह अपना रास्ता कोई 100 किलोमीटर तक अपने लक्ष्य का सटीक पहुंच सकते हैं। एक और चौंकाने वाली बात, क्या आप जानते हैं कि तितलियां भविष्य भी देख सकती है? तितलियां अगले दिन के मौसम का अंदाज एक दिन पहले ही लगा सकती है। दुनिया में कुछ ऐसे भी तितलियां और पतंग स्तनधारी के शरीर से तरल पदार्थ के सेवन के लिए मुख्यतः है कि मौका मिलने पर वो आपका खून, पसीना और आंसू भी पी सकती है। क्या आप जानते हैं कि अमेज़न के जंगलों में पाई जाने वाली तितलियां शरीर में सोडियम की कमी को पूरा करने के लिए कछुए के आंसू पीती है। दुनिया का एक ऐसा तितली जिसके बारे में जानकर आप भी हैरान हो जाएंगे। मोनार्क तितली अपनी उड़ान से 3000 फीट की ऊंचाई तक उड़ सकती है, जो प्रत्येक सर्दी में औसतन 2500 मील की यात्रा करती है। दरअसल मोनार्क तितली सर्दी से बचने के लिए एक जगह से दूसरी जगह उड़ती रहती है। दोस्तों अगर आपको इस तरह का फैक्ट जानना बहुत अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। Thank you so much.